मुंबई की सड़कों में मौदी मोधी हो रहा है और ये क्यूं हो रहा है खूद नरेंदर मोधी जी से पूस्ते हैं देश के प्रधान मंत्री जो इस समय मुंबई की सड़कों पर छाय हुए है सर सबके दिमाग में एक ही बाद दस साल के सासन सत्ता के बाद भी आपकी पॉपलर्टी लगातार बढ़ती जा रही है रिजन क्या है चंता जनारधन का आशिरवाद है चंता जनारदन पर नीर खुषीर विवेक अच्शी तरह जानती है अच्छा क्या है बुरा क्या है क्योंकि भारत के नागरिकों के रगों में लोगतंत्र है वे बोलते कम है लेकिन सही की परख उनको होती है और उनका ये सामर्त है कि बेच चीजों को पहचान करके निरने करते हैं और मेरे लिए प्रसनता का विशय है कि मेरा पुरा जीवन देशवाज्यों के लिए समर्पेता है और जब उनका इतना प्यार मिलता है तो मेरी काम करने के उर्जा बढ़ जाती है प्रदानमंत्री जी चार चरण के चुनाओं संपन्न हो गए हैं आप जहां भी जा रहे हैं 5-6 सभाएं कर रहे हैं हर रोज मैं देखता हूँ सभाओं के बाद आप रोड शो करते हैं आपको क्या लगता है कि 2024 का जो चुनाओं है वो क्या नया इतियास लिखने जा रहा है क्योकि तीसरी बार आप बनारस से लोगसभा का चुनाओं लडने जा रहा है और जो रुजान आ रहे हैं तीसरी बार आप प्रधानमंत्री भी बनने जा रहे है मैं आपका अभारी हूँ क्योकि आपकी चैनल में आपके अपने सोーस होंगे आपके पास जानकारिया होगी आप एनालिसिस करते होंगे और जैसा आपका एनालिसिस है वैसा ही देश का एनालिसिस है कि दस साल का कारकाल पूरे विश्व में भारत की साख बढ़ाई है दस साल का कारकाल 2014 में जो देश निराचा की गर्त में डुबा हुआ था आप देश आत्मविश्वास से भरा हुआ है और हर देश वासी को लगता है कि हम अब रुकने वाले नहीं है हम तीन नंबर की एकोनोमी बन करके रहेंगे यह विश्वास है 2047 तक विक्सित भारत बन के रहेगा यह सामान्य मानवी का विश्वास है कोई कल्पना कर सकता है इंदुतान के सात्वी आठीकर चाहिए कि बच्चे को मालूम है G20 क्या होता है मतलब भारत का नागरी उस रूप में तयार हो चुका है दार्मिंद्री जी 2014 के बाद हमने देगा कि धार्मिक और अध्यात्मिक पुनुरुत्थान हुआ चाहे वो राम मंद्री का निर्माड हो चाहे कासी विश्वनात कॉरिडोर का निर्माड हो लगातार धार्मिक पुनुरुत्थान की वज़ा ही मानते हैं कि लगातार विपक्ष आप पर सीधे और व्यक्तिकत हमले कर रहा है मैं एक राजनितिक व्यक्ति हूँ और मैं नहीं मानता हम कोई पुलिटिकल वर्कर अध्यात्मिक पुनुरुत्थान कर सकता है वो तो हमारे हजारों साल की रुश्यों मुनियों की तपसरिया है उसी पर वो है और अभीरत चलता रहा है बिच में कैसा कालखंड आया कि कुछ विकूत मान सिकता हमारे लोगों ने उस पर परदा डाल दिया मैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उस परदे को हटा रहा हूँ ताकि लोग अपने सामरते को अपनी विरासत को अच्छे धंग से समझे दूसरा एक सो चालिस करों का देश आप किसी को मुझहरे के मिन में इच्छा रहती है कि मुझे एक बार मा को गंगासनान कराना है एक बार चार धाम यात्रा कराना है अगर मैं अध्यात में छोड़ दूँ मैं और कोई विचार दूँ प्योरली मैं कॉमर्शियल टर्म्स में सोच हूँ एक सो चालिस करोड यात्रियों का बिजनेस पढ़ाए मेरे देश में अब मुझे कोई बताए क्या मेरे देशवासियों को जहां वो जाए वहाँ अच्छा टॉयलेट मिलना चेक नहीं मिलना चाहिए वहाँ इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलनी चेक नहीं मिलनी चाहिए रहने के लिए अच्छी जगा मिलनी चेक नहीं मिलनी चाहिए ट्रांस्पोर्टेशन के लिए अच्छी कनेक्टिविटी मिलनी चेक नहीं मिलनी चाहिए इस सरकार काम है जो काम देश आजाद होने के तुरंट बात करना चाहिए था वो नहीं किया है जैस मैं सिर्फ कासी का बताओ करी 5 करोलों लोग काष्य जान पर गया तो इसको उस उस अरज में भी देखना चाहिए लेकिन संखीकों के बीच में जो भ्रम फेलाया जा रहा है जो बाते कही जा रही है कि अगर इनकी तीसरी बार सरकार आ गई तो समिधान खतम कर देंगे जो लोगों को आरक्षन मिल रहा है वो खतम कर देंगे उसको कैसे देखते हैं मैं 23 साल से head of the government हूँ ये जुठे बयान बजी करने वाले लोग आज तक एग भी मुद्दे पर निरनायक नहीं बन पाए हैं नहीं court से judgment ले पाए हैं उनकी हिंदु मुसल्मान की राजनीती को मैं expose कर रहा हूँ उनकी वोडवेंग की राजनीती को मैं खुल कर कर करता हूँ मैं मानता हूँ हमने हिंदुस्तान को टुकड़ों में नहीं देखना चाहिए हमें हिंदुस्तान एक है उसी रुप में देखना चाहिए और उसी रुप में हमने आगे बढ़ना चाहिए अब मुंबई में हैं उद्धो ठाकरे की उद्धो ठाकरे और सरत पवार दोनों की पार्टियों ने कॉंग्रेस के साथ मिलकर एक गडबंधन मनाया है क्या आपको लगता है कि वो चुनोती आपको दे पाएंगा दूसरी उन्होंने एक बात और कही है कि भारती अंता पार्ट लोग है कि कोई उनकी पार्टी चोरी जाब और सोते रहे तो ऐसे लोगों को देखमोट नहीं देना चाहिए जिन में अपनी पार्टी को समालने का ताकत नहीं है वो देश क्या समालेंगे कोई आकर पार्टी जो रोते रहते हैं आशू भाते हैं इनके प्रती तो देश को अपरस हैं यह ऐसे कैसे हैं बारा साब जी का परिवार जन ऐसे हो तो क्या है अरे वो तो मर्द के बच्चे होने चाहिए किसकी ताकत है को कुछ ले जाए इसका मतलब कुछ गडबर उनके अंदर है उनके पारिवारिक जगड़े हैं उसका यह परणाम है अंतिम सवाल क्या आपको लगता है कि महराष्ट हो चाहे वो बिहार हो या जहां पर इंडी गडबंधन मजबूतिस चुनालोड रहा है आपको चुनोती दे पार रहा है आपकी पार्टी को चुनोती दे और 2024 में चार जुन को कैसा रिजल्ट देखते हैं भारतिय जनता पार् के मुड में है और इसलिए मुझे इसके लिए दिमाग खपाने के जरूत नेगे चार जुन को आप भी इस उत्सव और मांग में जुड़ जाएंगे